हेलो, नमस्ते जी, कैसे हैं सब, I hope so, अच्छे ही होंगे, मैं भी अच्छी हूँ, और बताइए क्या कर रहे हैं, आज मैं फ्रीजगी करने वाली हूँ, डीप प्लीनिंग, बिल्कुल डीप ली, इसका सारा समान बाहर निकालके, और फिर वापस लगाऊंगी, पूरा क्लीन क के बाद, और टाइटल देखके आप समझी गए होंगे, कि फ्रीज का तो सत्यानास कर देगी, इस तरह पाइप से पानी डालके धोएगी तो, तो ऐसा नहीं है, अगर आप इस तरह करना चाहें, तो कर सकते हैं, लेकिन फ्रीज का तार अटा दें, और अगर आपने फ्रीज को पानी से अच्छे से बोस किया है, तो आप इसको चार से पांच घंटे तक बंद रखें, वायर ना लगाएं, तो उससे क्या होता है, यह सूख जाता है, इसमें कुछ प्रोब्लम नहीं होती, क्योंकि मैं हमेसा इसी तरह क्लीन कर रही हूं, बहुत साल हो गए, इस तरह क लिया है, बेकिंग सोडा और थोड़ा सा विनेगर, इससे क्या है, जो जिद्धी दाग होता है, वो भी हट जाता है, कहीं बार फ्रीज में कुछ चिपक जाता है, वो अटता नहीं, तो यह दोनों मैंने मिक्स करके इस बरतन में रख लिया है, और यह एक स्पंज लिया है, इससे हलकी हाथ से में इसे फ्रीज में सारे में अपलाई कर दूँगी, अभी केवल यह विनेगर और सोड़ा ही है, खाने का सोड़ा जो होता है, तो फ्रीज में मैं जहां जहां थोड़े थोड़े दाग हो रखे थे, अधिकतर यह किनारों पर ही है, ट्रे के किनारों पर, जहां पर मतब डेली नहीं हो पाती है क्लीनिंग तो सारे में मैं इसको अपलाई कर दूँगी अच्छे से अपलाई करने के बाद मैं इसको बंद करके छोड़ दूँगी तो उससे क्या जो मैल है वो फूल जाएगा तब तक मैं फ्रीज के सारे ट्रे वगेरा हैं इनकी इन सारे आराम से दो दूँगी और यह काम करके आप समझ सकते हैं अपने घर को सफाई करके कितनी खुशी मिलती है यह तो आप सब जानते ही हैं देखो अपना काम है अच्छे से किये किसी के भरस से चोड़ नहीं सकते तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा जब भी समय मिले करते र चीज तो साफ होनी ही चाहिए तो यह मैं मतलब कोशिश करती हूं इस तरह इतनी डीफ क्लीनिंग में महीने या डेड़ महीने में एक बार कर दूं और वैसे तो आप तीन-चार दिन में एक बार वह मतलब ट्रे पक कुछ भी मतलब गिल्ले कपड़े से साफ करना यह करना व मैं आज फ्रिज क्लीन कर रही थी तो सोचा आपके साथ शेयर करूं कि मैंने कैसे अपना फ्रिज क्लीन किया है और देखो आप फ्रिज में बहुत सारी चीज़ें श्टोर करकर रखते हैं तो इसलिए इसकी साफसफाई इतनी ही इंपोर्टन्ट है इतनी हमारे घर में बाक अब हम जूने पर ले लेंगे थोड़ा सा लिक्वीड सरप और इसमें फ्रीज में लगाते हुए थोड़ा सा इसको रगड़ देंगे जो हमने बेकिंग सोडा और विनेगर का घोल लगाया उससे सब मैल फूल गया लेकिन हमें एक बार हलका सा रफ करना इसको ताकि कहीं कुछ चिपक रहा हो तो वहट जाए तो बस ऐसे ही करते हुए हम इसको पूरा क्लीन कर लेंगे और फिर हम इसे अच्छे से बोस करेंगे मैंने सारे वह त्रेव दो के सुखा दिये हैं तब तक यह वह सूख जाएंगे तो देखो मैंने अच्छे से पाइप लगा के पानी से और इसको अच्छे से क्लिए क्योंकि कपड़े साम पोस्ते हैं गिल्ले से पोस्तों देते हैं लेकिन उतना किलियर सा नहीं हो पाता अर धुलने से बिलकुल सारी इसकी गंतकी जितनी भी थी सब क्लीन हो गई बहुत ही एकदम वाइट वाइट सा हो गया फ्रिज तो आप ऐसे ही क्लीन है यह रबड के उप अपर भी डाल दें अब धूल मट्ती सब खतम हो जाएगी बहुत ही अच्छा हो जाता है फ्रिज एकदम जैसे न्यू आया हूँ तो आप अगर करना चाहें तो ऐसे कर सकते हैं कोई प्रोब्लम नहीं है मैं तो हमेसा ही ऐसे करती हूँ और बही कुछ लोग तो देखके कहे करेंगे यह कि सत्या नास कर दिया है फ्रिज का बड़ी बंती है सफाई वाली तो जैसा आपको पसंदों आप पैसा करें ओके मसस्टाशी उसे आपको पीछ में अब हीए आप जाएं दो माच गेखके में दुना करें आप गां सब्कुर्च प्रेखके अब करें दो में अबाट कर के लिए इसमें प्रेंट में पीछेए एक बखिट होती हैं इसमें पानी बर जाता है तो इसे आप चमच की मदब से निकाल सकते हैं सारा यह काफी देखो इस तरह मैंने निकाल दिया और अपमें कपड़े से निचोड़नी चोड़ के यह कपड़े के साथ जो इसमें गंद के वह भी बहरा जाती है और यह जो कंप्रेसर है इस पर पानी लगना चाहिए तो इसे म कंप्रेसे से बिल्कु साफ कर दें यहां पानी नहीं लगा देखो मैंने अच्छी से दोया लेकिन पिछे पानी बिल्कुल नहीं लगा और जे टोग्री में इसमें बकिट में पानी है यह भी मैंने सारा निकाल दिया है आप कंप्रेसर को बचाते हुए क्लीन करें अपने कंप्रेस अच्छी से अच्नी किह भूची से यह कर देखो Cook ब्याद समय कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो पुर दो कर दो दो कि अधिला तो जी फ्रीज हो गया है बिलकुल क्लीन एकदम चका चक और मैं इसमें क्या क्या रखती हूं क्या कैसे इगनाईज करती हो इसके लिए आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगी आपको बताऊंगी क्या जो भी में तब यह मैंदा होती है और कुछ राइफ दलिया वगरा जो खराब होने वाल चीज होती है जिस पर कीड़े लग जाते हैं वह सब फ्रीज में स्टोर करके रखती हूं पर मैं कैसे करते हूं यह आपको मैं नेक्स वीडियो में तो बस इतना ही कि मैंने फ्रीज की बिल्कुल डीप क्लीनिंग की है सारा बाहर निकाल के इसका समान सब वापस क्लीन करके वापस लगा दिया है मेरा काफी मंद दिन से मंद करना था करने का क्योंकि हम बाहर बाहर से स कर पाएं तो यह तो आप आप इसको तीन चार घंटे में बंद रखूं क्योंकि मैंने पानी से इसको अच्छे से साफ कर दिया इसको और बस इस बात का ध्यान रखे तार हटा ले करंट न लगवा लेना और यह जब अभी मैंने चलाया नहीं है कम से कम मैं चार घंटे इसको पानी हो तो वह सूख जाए कि गर्मी है चार घंटे में तो सूख ही जाएगा उसके बाद मैं इसे ओन करूंगी अपना साथ चैनल पर नहीं है तो में चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दें आपका बहुत-बहुत धन्यवाद है नमस्ते बाइबाई